हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि मैंने आपको एक जो पेपर था गैस पेपर 2020 और उसमें से आए हैं 21 प्रश्न 30 में से। और ये जो पेपर है, अगर आपने इस गैस पेपर को अगर आपने ध्यान से पढ़ा है, आपने देखा है, तो आपके आ सकते हैं कम से कम 42 अंक 56 में से। तो आज का जो ये वीडियो है ये मैंने बनाया है इसीलिए क्योंकि मैं इस चीज़ को प्रूव कर सकूँ कि जो गैस पेपर 2020 का जो पेपर मैंने बनाया था उस पेपर को अगर आपने ध्यान से देखा है, अगर आपने ध्यान से पढ़ा है, तो उसमें से आपका कितना क्वेश्चन आपके टच किए गए हैं। तो उसका जो 19 जून 2020 का जो पेपर लगा था उसका एनालिसिस मैं आपको दे रहा हूँ। तो जो 19 जून 2020 को जो पेपर लगा था उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा और आज का जो वीडियो जो है वो इसी बात पर डिपेंड करेगा कि आपने अगर गैस पेपर को ध्यान से देखा है तो आपने कितनी इसकी तैयारी की थी। तो आप देख सकते हैं, मैं yogesh kumar gupta हमारे YouTube channel knowledge system में आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। तो जैसा आप देख पा रहे हैं कि पहले तो मैं आपको जो अपना जो पेपर है वो मैं आपको दिखा दूं कि ये जो आपका जो पेपर था जो आपने अभी जो 2020 को दिया है, ये पेपर आप यहाँ से देख सकते हैं, ये पेपर है। लेकिन इस पेपर का जो वीडियो है, इसके जो आंसर है वो मैं आपको बाद में बना के दूंगा। और अभी केवल मैं इस चीज का प्रूफ कर रहा हूँ कि जो गैस पेपर जो मैंने बनाया था उसमें से कितने क्वेश्चन आए हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो मैंने एक कॉपी आपके लिए डाली थी जिसमें से मैंने ये कहा था कि आप जाते जाते एग्जाम में देख के जाएं, तो आप देख सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर ये जो एक साजिया परवीन की जो कॉपी थी उस कॉपी में जो उसने आंसर लिखे थे उसके अकॉर्डिंग अगर आप मिलान कर सकते हैं तो इसके अंदर मैं प्रूफ दे रहा हूँ इस चीज़ का कि अगर आप क्वेश्चन नंबर जैसे 28 अगर आप देख पा रहे हैं तो क्वेश्चन नंबर जो 28 था तो उसमें आप देखें कि लीनियर सर्च के बारे में था और बाइनरी सर्च के बारे में दिया हुआ था, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं क्योंकि लीनियर सर्च के बारे में क्यों बेहतर है, अगर आपने ये पढ़ा होगा तो क्वेश्चन नंबर 28 यहाँ पे टच हो रहा है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर जो 29 है जिसमें कंट्रोल स्ट्रक्चर के बारे में पूछा गया है तो वो क्वेश्चन यहाँ पे टच हो रहा है। अगर आपने इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा है, पूरा पढ़ा है और एक्सप्लेन किया है तो आप यहाँ से देख सकते हैं। फिर देख सकते हैं कि एग्रीगेट फंक्शन, तो क्वेश्चन नंबर जो 15 है तो उसको आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बिल्कुल एज it is ये जो क्वेश्चन है वो आपके उससे मतलब पूछा गया है कि एग्रीगेट फंक्शन के बारे में वर्णन कीजिए। 4 एग्रीगेट फंक्शन पूछे गए हैं तो आप इसके बारे में यहाँ पे देख सकते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वो आप देख सकते हैं कि सी में पॉइंटर के बारे में, तो क्वेश्चन नंबर 2 अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सूचक क्या होता है, ये क्वेश्चन बिल्कुल एज इट इज टच किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर 21 जो है लिंक लिस्ट के प्रकारों का जो वर्णन कीजिए, उसके अंदर जो क्वेश्चन जो पूछा गया था 21वां जो प्रश्न था वो आपका था कि लिंक लिस्ट में नोड और नेक्स्ट जो होते हैं वो क्या होते हैं। तो अगर आपने यहाँ पे नोड और इसके बारे में अगर आपने प्रकारों के बारे में पढ़ा है तो इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे नोड क्या होती है और नेक्स्ट क्या है कि वो साजिया परवीन की जो एक कॉपी मैंने डाली थी उसकी कॉपी में आप देख सकते हैं। अगर आपने इन क्वेश्चनों को हल किया होता तो आपके पूरे पूरे मार्क्स आए होंगे। तो क्वेश्चन नंबर जो 5 है वो सर्कुलर लिंक लिस्ट के बारे में था जो यहाँ से पूरा पूरा टच कर रहा है।
अगला क्वेश्चन जो यहाँ पे देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर जो तेरह है, तो क्वेश्चन नंबर जो तेरह है जो कि आपके एग्जाम में आया है कि डीएमएल और डीडीएल की फुल फॉर्म। तो अगर आपने ये क्वेश्चन सोल्व किया है क्वेश्चन नंबर जो तेरह, तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद में अगर अपन आगे देखें इस वीडियो में तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर दस कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग। तो क्वेश्चन नंबर जो दस है उसके बारे में पूरे पूरा कंस्ट्रक्टर ओवरलोडिंग किसे कहते हैं। और अगला जो क्वेश्चन है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया हुआ है, अगला क्वेश्चन हम जो हम देख पा रहे हैं कि क्वेश्चन नंबर चार स्टैक और क्यू में जो अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये क्वेश्चन नंबर जो चार आपका जो पेपर में आया है स्टैक में पॉप ऑपरेशन, तो उसमें आपके पुश और पॉप के बारे में जो वर्णन किया गया है तो पूरा एज इट इज लगभग टच हो रहा है क्वेश्चन नंबर चार। अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर जो छह है आइडेंटिफायर और कांस्टेंट के नियम। तो क्वेश्चन नंबर जो छह है वो टोकन्स के जो नियम होते हैं बिल्कुल सेम टू सेम यही नियम टोकन्स के होते हैं, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर जो सात है वो आपका जो क्वेश्चन था कि एक्सप्रेशन क्या होते हैं, तो एक्सप्रेशन के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए, तो आप एक्सप्रेशन की परिभाषा जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा अगला जो क्वेश्चन है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पूरा जो साजिया परवीन की जो कॉपी थी, अगर आपने क्वेश्चनों को सोल्व किया होता तो आप पूरा यहाँ से देख सकते थे। तो अभी आप यहाँ पे देखें क्वेश्चन नंबर 14 पीएलएसक्यूएल खंड के बारे में जो वर्णन करना था तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो पीएलएसक्यूएल खंड के बारे में जो वर्णन था क्वेश्चन नंबर जो उन्नीस है तो वो आप सॉरी क्वेश्चन नंबर जो चौदह है वो पीएलएसक्यूएल खंड की बनावट, तो उसका आंसर बिल्कुल एज इट इज आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया, तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर जो बाईस है और जो मैंने जो गेस पेपर बनाया था उसमें क्वेश्चन नंबर जो सिक्सटीन आपकी बुक में जो टच कर रहा है वो आप देख सकते हैं कि डीसीएल कमांड्स का क्या उपयोग है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो रिवोक कमांड जो पूछी गई है तो रिवोक कमांड का जो यहाँ पर अगर आपने जो आंसर दिया है वो आपका बिल्कुल एज इट इज यहाँ से टच हो रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इस चीज को। तो आप आगे जाके देखेंगे तो अगला क्वेश्चन है कि इसमें से कोई क्वेश्चन नहीं टच हो रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह जो आपकी बुक में दिया हुआ है, जो, जो आपके पेपर में आया है ट्वेंटी ट्वेंटी में कि एमएलओ के बारे में वर्णन करना, तो ये बिल्कुल अगर आपने इसके सिंटेक्स को ध्यान से देखा है तो आप इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ से देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर जो छब्बीस है call by value call by reference में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर जो आपके बाईस एग्जाम में जो आया है उस क्वेश्चन को आप देखेंगे तो कॉल बाय रेफरेंस को समझाइए। तो अगर आपने ये तैयार किया है तो आप इसको यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है अभी आप नेक्स्ट देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर जो अट्ठाईस है बबल शॉर्ट के बारे में। तो आपकी जो टेस्ट में जो अभी जो ट्वेंटी ट्वेंटी का जो पेपर लगा है उसमें मैंने जो गैस पेपर जो मैंने बनाया था उसमें अट्ठाईसवां क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखेंगे लीनियर सर्च को उदाहरण सहित समझाइए। तो लीनियर सर्च को आप यहाँ से देख सकते हैं, सॉरी बबल शॉर्ट को समझाइए। तो जो अथवा वाला जो क्वेश्चन था वो आप यहाँ से बिल्कुल एज इट इज टच कर रहा है, तो लगभग ये क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा जो अगला क्वेश्चन है नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया को उदाहरण से समझाइए, जो मैंने क्वेश्चन दिया था गैस पेपर में और आपकी जो बुक में जो आया है क्वेश्चन नंबर सत्रह कि एक खराब डेटाबेस की विसंगतियां क्या है। तो खराब डेटाबेस की विसंगतियां यहाँ पे दी हुई है, अपडेट विसंगति, इंसर्शन और डिलीशन विसंगति। तो मुझे कई स्टूडेंट्स ने ऐसा ही बताया था, व्हाट्सअप भी किया कि सर आपके बताए हुए जो पेपर में से उसमें से एक भी क्वेश्चन नहीं आया। तो मैं उस स्टूडेंट्स को कहना चाहता हूं कि अगर आपने अच्छी तरह से पढ़ाई की है और अगर आपने उसी पेपर को जो मैंने गैस पेपर जो दिया था, अगर आपने उसी को भी अगर आपने ईमानदारी से सोल्व किया होगा तो उसमें आपके पूरे के पूरे जो डिजाइन है, जो क्वेश्चन थे, वो आपके पूरे पूरे टच कर रहे हैं। तो अगर आपने पढ़ाई की होगी तो कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर जो इलेवन था, ऑपरेटर फंक्शन के प्रोटोटाइप को ऑपरेटर ओवरलोडिंग के बारे में। तो यहाँ पे ऑपरेटर ओवरलोडिंग के बारे में जो पूछा गया है, तो अगर आप ये यहाँ पे देख सकते हैं कि वृत्त के क्षेत्रफल और आयत का क्षेत्रफल, तो ये ऑपरेटर ओवरलोडिंग के बारे में ही था। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये जो पूरा पेपर मैंने दिया है, मल्टीपल इनहेरिटेंस का एक प्रोग्राम लिखिए। तो अगर आपके जो पेपर में जो ट्वेंटी ट्वेंटी पे पूछा गया है तो मल्टीपल इनहेरिटेंस का प्रोग्राम दिया हुआ है, चार नंबर का क्वेश्चन है। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं। तो इस तरह से जो ये जो वीडियो बनाने के पीछे जो मेरा रीजन था वो यही था कि आप जो देख सकते हैं कि जो ट्वेंटी ट्वेंटी का जो पेपर लगा है उस पूरे पेपर में जो क्वेश्चन यहाँ पे दिए हुए हैं जो आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, और ये पेपर आपके हाथ में भी होगा तो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप जो देख सकते हैं कि ये जो पेपर दिया हुआ है उसमें से लगभग पूरे पूरे जो क्वेश्चन है वो एज इट इज लगभग टच हो रहे हैं। तो अगर आपने इसको पूरा ध्यान से पढ़ा है तो इन क्वेश्चनों को देखते हुए आप पूरा आसानी से पेपर कर सकते थे। तो आज का जो ये वीडियो था वो केवल इसी के ऊपर था कि जो गैस पेपर जो मैंने बनाया था उसमें से 21 प्रश्न आपके पूरे पूरे टच हुए हैं और छप्पन में से बयालीस अंक आप इजीली प्राप्त कर सकते हैं अगर आपने उस पेपर को पढ़ा है। तो आज का हमारा वीडियो कैसा लगा उसके बारे में हमें कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आपने बहुत अच्छी मेहनत की है, आपने बहुत अच्छी पढ़ाई की है, तो आप निश्चित रूप से सफल होंगे। तो आपके रिजल्ट के लिए बेस्ट ऑफ लक, हमारे साथ जुड़े रहिए। तो ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।